आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। मध्यप्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल ने कक्षा दसवीं बोर्ड परीक्षा का परिणाम आज घोषित कर दिया। हमेशा की तरह लड़कियों ने लड़कों से बेहतर प्रदर्शन किया है। इस साल कुल तिरसठ फीसदी छात्र उत्तीर्ण हुए हैं। ये पहला मौका है जब पंद्रह छात्र छात्राओं ने शत प्रतिशत अंक प्राप्त किए हैं। भिंड के अभिनव शर्मा 300 में से 300 अंक हासिल कर पहले स्थान पर रहे। इसके बाद गुना के लक्ष्यदीप धाकड़, प्रियांशी रघुवंशी और पवन भार्गव, पन्ना के चतुर कुमार त्रिपाठी, मंदसौर के हरिओम पाटीदार, उज्जैन की राजनंदिनी सक्सेना और सिद्धार्थ सिंह शेखावत, धार के हर्ष प्रताप सिंह, महू की कविता लोधी, विदिशा के मुस्कान मालवी और देवांशी रघुवंशी, भोपाल की प्रणिका मिश्रा, रायसेन के प्रशांत विश्वकर्मा और वेदिका विश्वकर्मा ने भी सौ प्रतिशत अंक हासिल कर मेरिट लिस्ट में स्थान हासिल किया है। ये पहली बार है जब बोर्ड कक्षा दसवीं और बारहवीं के परिणाम अलग अलग घोषित कर रहा है। बोर्ड की विज्ञप्ति के अनुसार लगभग तीन लाख बयालीस हजार छात्रों को प्रथम श्रेणी, दो लाख पंद्रह छात्रों को द्वितीय श्रेणी और लगभग तीन हजार छात्रों को तृतीय श्रेणी मिली है। प्रावीण्य सूची में अव्वल रहे अभिनव शर्मा ने अपनी सफलता का श्रेय लगातार पढ़ाई को दिया है।
जो भी पूरा श्रेय है वो स्कूल का था और हमने कोचिंग्स भी लगाई थी, तीन कोचिंग्स लगाई थी मैथ, साइंस और इंग्लिश की और और फिर माता पिता का सहयोग रहता ही है पूरा आपकी तरफ से मोटिवेशन के लिए सब कुछ। जी, हमारा फेवरेट सब्जेक्ट तो मैथ्स और साइंस ही रही थी, लेकिन हम इलेवेंथ में मैथ्स लेंगे और अभी तो हमने टोटल देखा, अभी पूरा देखना है, अभी हमें पता है ग्रांड टोटल तीन सौ में से तीन सौ अंक आए हमारे।
बोर्ड की विज्ञप्ति के अनुसार लगभग तीन लाख बयालीस हजार छात्रों को प्रथम श्रेणी, दो लाख पंद्रह छात्रों को द्वितीय श्रेणी और लगभग तीन हजार छात्रों को तृतीय श्रेणी मिली है। पैंसठ प्रतिशत से अधिक लड़कियाँ उत्तीर्ण हुई हैं, जबकि पास होने वाले लड़कों की संख्या साठ प्रतिशत है। लगभग एक लाख छात्रों को पूरक मिली है। सबसे अच्छा परिणाम नीमच, देवास और मंदसौर जिलों से आया है, जहाँ पचहत्तर प्रतिशत से अधिक छात्र उत्तीर्ण हुए हैं। कुल पंद्रह छात्रों ने सौ फीसदी अंक प्राप्त किए हैं। दो छात्रों ने निन्यानवे दशमलव सात पाँच के स्कोर के साथ मेरिट लिस्ट में दूसरी रैंक हासिल कर, जबकि बाईस छात्र निन्यानवे दशमलव छह सात स्कोर करके तीसरे स्थान पर हैं। इस साल कक्षा दस की परीक्षा में लगभग आठ लाख तिरानवे हजार छात्र शामिल हुए थे। इस वर्ष कोरोना वायरस महामारी के कारण परीक्षाएँ पूरी नहीं हो सकी थीं, इसलिए रद्द किए गए विषयों के लिए छात्रों की अंक तालिकाओं पर उत्तीर्ण लिखा गया है।
राज्य में कोरोना संक्रमण से लगभग दो लोग स्वस्थ होकर अपने घर कल लौट चुके हैं। वहीं पिछले 24 घंटे के दौरान 200 से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं। उज्जैन में आज तीन व्यक्ति कोरोना संक्रमण से मुक्त होकर अस्पताल से घर लौटे। जबलपुर जिले में तीन नए कोरोना संक्रमित के मिलने से संख्या चार सौ अट्ठाईस हो गई है। मुरैना जिले में कल प्राप्त सैंपल रिपोर्ट में इक्यासी लोग संक्रमित पाए गए। जिले में अब तक कुल छह सौ उन्नीस लोग संक्रमित हुए हैं। वहीं दो सौ नौ मरीज स्वस्थ हो गए हैं। इंदौर जिले में चौंतीस नए मरीज सामने आए हैं। जिले के विभिन्न स्थानों में 842 कोरोना मरीजों का उपचार जारी है। इंदौर में एमजीएम मेडिकल कॉलेज में कल सांसद शंकर ललवानी नई परीक्षण मशीन और सॉफ्टवेयर का लोकार्पण किया, जिससे अब प्रतिदिन 2000 नमूनों का परीक्षण किया जा सकेगा। भोपाल में उनचास नए मामले सामने आए। अब राजधानी में चार सौ बासठ सक्रिय मरीज हैं। 2000 से ज्यादा लोग स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं। ग्वालियर में 28, नीमच में एक, खंडवा में दो, दतिया बड़वानी में तीन तीन और टीकमगढ़ में पांच नए केस मिले हैं। वहीं सतना में चार मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। शिवपुरी में पांच नए मामले सामने आए हैं। इन्हें मिलाकर संक्रमितों की संख्या चौवालीस हो गई है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि शहरी पथ विक्रेता योजना में ग्रामीण पथ विक्रेताओं को भी जोड़ा जाएगा। उनको भी दस हजार रूपये बैंक से दिलवाए जाएंगे। गारंटी राज्य सरकार लेगी ताकि काम धंधा फिर से पटरी पर आ सके। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने आषाढ़ पूर्णिमा पर धम्म चक्र दिवस समारोहों का आज राष्ट्रपति भवन से उद्घाटन किया। समारोहों का आयोजन केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय के सहयोग से अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध परिसंघ ने किया है। श्री कोविंद ने कहा है कि बौद्ध दर्शन में भगवान बुद्ध के प्रथम उपदेशों का महत्व है। उन्होंने कहा कि धम्म चक्र दिवस वाराणसी के निकट सारनाथ में पहले पांच शिष्यों को भगवान बुद्ध के प्रथम उपदेश की स्मृति में मनाया जाता है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का डिजिटल इंडिया और स्किल इंडिया अभियान आज की सबसे बड़ी जरूरत बन गया है। डीजी विद्यापीठ के फाउंडर प्रदीप खत्री ने बताया है कि नए तरह के खास short term online courses launch किए गए हैं ताकि लोग घर बैठकर अपने स्किल्स निखार सकें और आत्मनिर्भर बन सकें। इस बुलेटिन में बस इतना ही। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए आकाशवाणी। नमस्कार।